कबीरा जब हम पैदा हुए जग हंसा हम रोए, करनी ऐसी कर चलो कि हम हंसे और जग रोए। जब इंसान इस धरती पर आता है तो रोते हुए आता है, लेकिन सब लोग खुशियां मनाते हुए उसका स्वागत करते हैं। लेकिन जब इंसान इस दुनिया से जाता है तो महापुरुष हमें कहते हैं कि हमें अपने जीवन में ऐसे कर्म करने चाहिए, ऐसे सत्कर्म करने चाहिए कि जब हम इस दुनिया से जाएं तो हमारे चेहरे पर तो मुस्कान और हंसी हो, पर लोगों के चेहरे पर हमारे जाने का गम हो। आज हम अपने जीवन के एक महत्वपूर्ण बिंदु पर अपना ध्यान केंद्रित कर रहे हैं और वो है हमारे अपने कर्म। इसीलिए तो कहा है कि कर्म तेरे अच्छे हैं तो किस्मत तेरी दासी, और नीयत तेरी साफ है तो घर में मथुरा काशी। इंसान का कर्म और इंसान की नीयत, ये दोनों अच्छे होने चाहिए। याद रखिएगा, किसी का वक्त खराब होता है और किसी की नीयत खराब होती है तो उसका कभी साथ मत छोड़िएगा जिसका वक्त खराब है, पर उसका कभी साथ मत दीजिएगा जिसकी नीयत खराब है। तो हमें अपने कर्म और अपनी नीयत, इन दो चीजों को हमेशा अच्छी रखनी चाहिए। कहते हैं कि एक राजा जिसका मंत्री अचानक मर गया तो उसने सेनापति को बुलाया और कहा कि मुझे अपने राज्य के लिए एक महामंत्री की जरूरत है, पूरे राज्य में घोषणा करवा दो और जो सबसे अच्छा युवक मुझे योग्य लगेगा उसको मैं महामंत्री का पद दूंगा। सेनापति ने कहा ठीक है। सेनापति ने राज्य में घोषणा करवा दी और महामंत्री पद पर आसीन होने के लिए सैकड़ों लोग आए और सेनापति ने सबको छांट करके तीन लोगों को राजा के सामने पेश किया और कहा कि मेरी दृष्टि में ये तीन लोग महामंत्री के योग्य है। तब राजा के मन में आया, अरे महामंत्री तो एक को चुनना है, तीनों को थोड़ी चुना जा सकता है। फिर राजा ने अपना दिमाग दौड़ाया और एक शर्त नियत की, सेनापति को बुलाया और कहा कि इन तीन लोगों को तीन खाली बोरे दे दीजिए। तीनों को तीन बोरे दे दिए गए और राजा ने कहा कि जाओ जंगल में और इन तीन बोरों को भर करके लेकर के आना है, अच्छे से अच्छे फल इसमें भर करके लेकर के आना है, जिसका बोरा सबसे अच्छा होगा उसको मैं महामंत्री का पद दूंगा। और कहते हैं कि तीनों लोगों को जंगल में भेज दिया जाता है, एक महीने की मोहलत दी जाती है और वो तीनों जंगल में चले जाते हैं। सबसे पहला व्यक्ति और वो अच्छे अच्छे सुंदर सुंदर मीठे मीठे प्यारे प्यारे फलों को इकट्ठा करता है और धीरे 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 पूरा बोरा फलों से भर देता है, ला देता है। फिर दूसरे व्यक्ति की बारी आती है, उसके मन में आता है कि अरे इतना बड़ा बोरा और इतने सारे फल कब मैं भर पाऊंगा। वो सोचता है राजा को तो वैसे भी देखने का टाइम नहीं है कि फल कैसे है, और उसके मन में ये आता है और वो जैसे फल उसको मिलते हैं, अच्छे फल भी भर देता है, बुरे फल भी भर देता है, सड़े गले फल भी भर देता है, जैसा मिलता है वो भरता जाता है, भरता जाता है, भरता जाता है और फटाफट बोरा पूरा भर देता है। तीसरे व्यक्ति की बारी आती है, वो सोचता है अरे राजा ने ये भी कोई कैसी शर्त बनाई है, बोरे में फल भरना ये कैसी शर्त है, इसमें कैसी योग्यता। और उसने राजा की बात पर कोई ध्यान नहीं दिया और जो भी कचरा पचरा जो मिला सब उसके अंदर भर दिया, क्योंकि मालूम था राजा को तो समय है नहीं, वो भला क्या बोरा देखेगा, ऐसे जैसे बोरा भर देता हूं। और उसने जो भी मिला कचरा गंदगी सब उसमें भरता गया और फटाफट उसने भी बोरे को भर लिया। और समय के अनुसार एक महीने के बाद तीनों लोग राजा के दरबार में पहुंचे। राजा ने तीनों बोरों को देखा और पता नहीं राजा को क्या सूझा। राजा ने सेनापति को आदेश दिया कि जाओ इन तीनों को जेल में बंद कर दो। जैसे ये सुना कि वो तीन लोग हक्के बक्के लगे कि ये राजा ने कैसा आदेश दिया, लेकिन राजा के आदेश को कौन टाल सकता है। सेनापति ने तीनों को अलग अलग जेल के अंदर डाल दिया और तीन महीने की मोहलत उनके दिमाग में आया, अरे यार तीन महीने कैसे निकालेंगे, तीन महीने कैसे निकालेंगे, तीन महीने कैसे निकालेंगे, हमारा तो कोई कसूर ही नहीं, ये राजा तो हमें महामंत्री बनाने के लिए बुलाया था और उसने तो उल्टा जेल में डाल दिया। लेकिन पहला व्यक्ति जिसने अपने बोरे में क्या भरा था, अच्छे अच्छे फल भरे थे, उसके मन में आया ठीक है तीन महीने आराम से मैं इस फलों के सहारे निकाल दूंगा, क्योंकि उसने अपने पूरे बोरे में अच्छे अच्छे फल भरे थे। और दूसरे के मन में आया अरे यार मैंने तो अच्छे फलों के साथ बुरे फल भी भर दिए, सड़े फल भी भर दिए, गले फल भी भर दिए, अब उन सड़े फलों ने अच्छे फलों को भी खराब कर दिया होगा। और उसके मन में आया अरे यार इन सड़े गले फलों के साथ मैं तीन महीने कैसे निकालूंगा, मुझे तो यही फल खाने पड़ेंगे और कुछ है ही नहीं। और तीसरा व्यक्ति वो तो बहुत घबराने लगा, वो तो बहुत घबराने लगा, अरे यार ये मैंने क्या कर दिया, मैंने तो इसके अंदर कचरा भर दिया, गंदगी भर दी, अब तीन महीने में कैसे निकालूंगा।
और कहते हैं तीन महीने के बाद, तीन महीने के बाद तीनों लोग राजा के पास पहुंचे। लेकिन पहला व्यक्ति तो बिल्कुल हट्टा कट्टा, बिल्कुल शानदार, चेहरे पर प्रसन्नता, मुस्कुराता हुआ राजा के सामने पेश हुआ। दूसरा मड़ियल, क्योंकि सड़े गले फल खाए तो तबीयत बीमार पड़ गई और वो मरी हुई हालत में, बीमार हालत में राजा के सामने पेश हुआ। और तीसरा, उसमें तो न चलने की शक्ति थी, न हिलने की शक्ति थी, न डुलने की शक्ति थी, वो तो बिल्कुल जैसे मरा हुआ, यानी उसके प्राण निकलने वाले ऐसी हालत हो गई थी। और उसको भी राजा के सामने पेश किया गया। राजा ने तीनों को देखा और सबसे पहले वाले व्यक्ति को महामंत्री घोषित कर दिया, यह कहते हुए कि जो लोग अपने जीवन में बुरे कर्म करते हैं, जो लोग अपने जीवन में सड़े गले कर्म करते हैं, वो अपने जीवन में कभी योग्यता हासिल नहीं कर पाते हैं। लेकिन जो अपने जीवन में हर कर्म श्रेष्ठ तरीके से, अच्छे तरीके से करते हैं, वही महामंत्री बनने के काबिल होते हैं। जो लोग अच्छे ढंग से और अच्छे मन से कर्म करते हैं, वही अपने जीवन में आगे बढ़ने में सफल हो जाया करते हैं। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों बहनों, अपने जीवन में जो भी कर्म करो, नंबर एक अच्छे ढंग से करो और नंबर दो अच्छे मन से करो। याद रखिएगा, सुख दुख और कुछ नहीं है, हमारे ही अपने कर्मों का परिणाम है। हम जैसे कर्म करते हैं वैसे ही हमें फल मिला करते हैं। इस प्रकृति का नियम है, यहाँ पर जैसे बीज बोए जाते हैं वापस वैसे ही फल लौट करके आते हैं। अगर हम धतूरे का बीज बोएंगे और सोचेंगे मुझे इसके बदले में आम का फल मिल जाए, क्या संभव है? कभी संभव नहीं है। आम का बीज बोएंगे तो आम के फल मिलेंगे और धतूरे का बीज बोएंगे तो धतूरे का फल मिलेगा। इसलिए अपने जीवन में हमेशा कर्म करने के प्रति सावधान रहिए। अगर हम सुख चाहते हैं तो हमें क्या करना होगा? सुख के बीज बोने होंगे। अगर हम सुख के बीज नहीं बोएंगे और हम ये सोचेंगे मुझे सुख मिले, सुख मिले, सुख मिले, तो ऐसा कभी संभव नहीं हो सकता है। आपने कभी कुएं में जाकर के कभी आवाज की है? कुएं में जाकर के कभी आवाज की है? हो। जब हम ऐसे कुएं में जाकर बोलते हैं हो, तो वापस क्या आता है? वापस वही आएगा। और कितनी बार आएगा? कितनी बार? कई बार वो आएगा। हम बोलेंगे एक बार तो वापस कई बार लौट करके आएगा। और हम बोलेंगे गणेश तो वापस क्या आएगा? तो यानी ये प्रकृति इको साउंड है। ये प्रकृति क्या है? इको साउंड पर पूरा डिपेंड है। पूरा सिस्टम इसका इको साउंड पर चलता है। यानी कि जैसा बोलते हैं वैसा ही वापस लौट करके आता है, जैसा करते हैं वैसा ही लौट करके आता है, जैसे हम बीज बोते हैं वैसे ही फल लौट करके आते हैं। तो इसलिए याद रखिएगा, जिंदगी हंसाए तो समझना अच्छे कर्मों का फल मिल रहा है। जिंदगी हंसाए तो समझना अच्छे कर्मों का फल मिल रहा है, और जिंदगी रुलाए तो समझना अच्छे कर्म करने का समय आ गया है।
अपने जीवन में हमेशा अच्छे कर्म करने के प्रति सावधान रहिए, अपने अच्छे मन के प्रति हमेशा सावधान रहिए। एक बार क्या हुआ, एक कंजूस होटल में पहुंचा और उसने चाय का ऑर्डर दिया कि चाय लेकर के आओ, और चाय आने वाली थी कि वो मैनेजर के पास गया और मैनेजर से कहा, मैनेजर साहब, मैनेजर साहब, अरे बिल लेकर के तो सभी चाय पिलाते हैं, बिल लेकर के तो सभी चाय पिलाते हैं, अगर आप बिना बिल लेकर के चाय पिलाओ तो मैं समझूं कि आप में कुछ दम है। मैनेजर ने कहा ठीक है, बिल्कुल पिला देंगे। और मैनेजर ने अपने वेटर को बुलाया और उसे कुछ समझाया। वो व्यक्ति वापस चेयर पे जाके बैठ गया। वेटर आया और उसको चाय का कप पकड़ाया। उसने देखा है अरे ये तो कप खाली है, इसमें तो चाय नहीं है। वो मैनेजर के पास गया, ये आपके वेटर ने देखो मुझे खाली कप पकड़ा दिया। तो मैनेजर ने कहा अरे भरे कप के साथ तो चाय सभी पीते हैं, आप खाली कप के साथ चाय पिए तो मैं जानूं। जैसा करते हैं वैसा ही वापस लौट करके आता है। तो इसलिए अपने जीवन में अगर आप आज दुखी है तो समझना कि आपने बुरे बीज बोए हैं, इसलिए उसका फल मिल रहा है। और अगर आज आप सुखी है तो समझना कि आपने अच्छे बीज बोए हैं, इसलिए आपको आज सुख मिल रहा है। तो अगर आज आपको सुख मिल रहा है तो आपको ये काम करना है कि मुझे आगे भी सुख मिले तो मुझे और इसका बैलेंस बढ़ाते जाना है। और अगर आज दुख मिल रहा है तो समझना कि मेरे अच्छे कर्मों का बैलेंस खत्म हो गया है। तो अपने जीवन में हमेशा अच्छे कर्म कीजिए। भगवान श्री महावीर का जो सबसे बड़ी देन इस दुनिया को है वो है कर्म का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ कर्म। ये भगवान श्री महावीर की इस दुनिया को सबसे बड़ी देन है। उन्होंने कहा कि इंसान अपने कर्मों से ही महान बनता है और इंसान अपने कर्मों से ही शैतान बनता है। अपने कर्मों से ही वो भगवान भी बन सकता है और अपने कर्मों से वो शैतान भी बन सकता है। सब कर्म का खेल है, सब कर्म का परिणाम है। जैसा कर्म करेंगे वैसे ही फल हमें प्राप्त होंगे। इसलिए अपने जीवन में आज से हम क्या संकल्प ले रहे हैं, हम कभी भी अपने हाथों से कभी भी गलत कर्म नहीं करेंगे। अच्छे कर्म कर सकते हो तो अच्छी बात है, लेकिन बुरे कर्म तो भूल चूक कर मत कीजिएगा। संकल्प ले लीजिए कि मैं अपने द्वारा हमेशा जब भी करूंगा अच्छे कर्म ही करूंगा, कभी भी घटिया कर्म, गलत कर्म नहीं करूंगा। क्योंकि अच्छे कर्म करेंगे तो अच्छे कर्मों का बंधन होगा और बुरे कर्म करेंगे तो बुरे कर्मों का बंधन होगा। एक बार भगवान श्री महावीर की सभा चल रही थी और तभी गौतम स्वामी जी ने देखा कि सभा के बाहर एक व्यक्ति इधर से उधर, इधर से उधर, इधर से उधर भाग रहा है, भागे जा रहा है, भागे जा रहा है, भागे जा रहा है। एक सेकंड भी उसको विश्राम नहीं, एक सेकंड भी उसको सुख नहीं, एक सेकंड भी उसको शांति नहीं, बस भागे जा रहा है इधर से उधर, उधर से उधर, उधर से उधर। गौतम स्वामी ने गौर से देखा तो उसे तो उनको समझ में आया कि उस व्यक्ति को कोढ़ रोग हो गया है और कोढ़ रोग होने की वजह से पूरे शरीर में घाव ही घाव हो गए हैं और घाव होने की बजाय लाखों मक्खियां उसके ऊपर भिन भिना रही है और उसको खा रही है। और वो व्यक्ति इस उस जलन से इतना परेशान है, इतना परेशान है कि बस इधर से उधर भाग रहा है और मक्खियों को भगा रहा है, लेकिन मक्खियां उसको छोड़ नहीं रही है। जब गौतम स्वामी जी ने ये देखा तो मन में आया, ओ हो, ये बेचारा कितना दुखी है, ये बेचारा कितना दुखी है, इसको एक सेकंड भी सुख नहीं है। जब सभा पूरी हो गई तब गौतम स्वामी जी ने भगवान से कहा कि प्रभु, आज मैंने उस व्यक्ति को देखा, बेचारा कितना दुखी, कितना परेशान, एक सेकंड भी उसको सुख और शांति नहीं है। जब भगवान ने ये सुना तो भगवान मुस्कुराए और कहा, वास्तव में अगर तुझे इस दुनिया में सबसे ज्यादा दुखी देखना है तो इसी राज्य के राजा का पांचवा राजकुमार देख ले, तो समझ में आएगा कि इस दुनिया में दुख क्या होता है। ये सुनकर के गौतम स्वामी हक्के बक्के रह गए, चौंक गए, क्या ऐसा भी है? और भगवान की आज्ञा लेकर वो राज दरबार में पहुंचे। राजा ने स्वागत किया, रानी ने स्वागत किया, सभी ने स्वागत किया। तब गौतम स्वामी ने कहा कि मैं आपके बच्चों को देखना चाहता हूं। तो राजा ने अपने सुंदर सुंदर राजकुमारों को बुलाया और सब राजकुमार हाजिर हो गए। तब गौतम स्वामी ने कहा, मैं इन सुंदर राजकुमारों को नहीं देखना चाहता, मैं तो उस राजकुमार को देखना चाहता हूं जो आपके तल भंवर में रखा हुआ। ये सुनकर के राजा चौंका, रानी चौंकी कि ये तो खबर किसी को नहीं है, केवल हम दोनों के अलावा ये खबर किसी को नहीं है, इनको कैसे पता चली? तब कहा कि भगवान ने मुझे अपने ज्ञान से देखकर बताया है। और कहते हैं कि राजा रानी गौतम स्वामी जी को अपने साथ तल भंवर में ले जाते हैं और जैसे ही तल भंवर का गेट खुलता है कि राजा रानी अपने चेहरे पर कपड़ा ढक देते हैं। इतनी भयंकर बदबू, इतनी भयंकर बदबू, इतनी भयंकर बदबू कि एक सेकंड भी वहां खड़ा रहना संभव नहीं, इतना मुश्किल। गौतम स्वामी जी की भी पूरे रोम रोम ऐसे हिल गए, कांप गए, इतनी भयंकर बदबू, और उनको भी कपड़ा रखना पड़ा। और जैसे ही वो अंदर उतरे और उस राजकुमार को देखा तो बिल्कुल एकदम भौचक्के रह गए, हक्के बक्के रह गए, ये क्या, ये क्या? दरअसल उस राजकुमार का पूरा शरीर गेंद की तरह था, पूरा शरीर गेंद की तरह बिल्कुल गोल मटोल था और पूरे शरीर में केवल एक ही छेद था, पूरे शरीर में केवल एक ही छेद था। और कर्मों की कैसी नियति देखो, उसको उसी से खाना पड़ता था और वापस उसी से बाहर गंदगी निकलती थी। इतनी भयंकर उसको पीड़ा, इतनी भयंकर उसको दुख और दर्द हो रहा था जिसकी कल्पना करना भी संभव नहीं है। गौतम स्वामी जी वापस भगवान के पास आए और कहा कि प्रभु, ये कैसी नियति, ये कैसी कर्म दशा, राजा के घर में जन्म और ऐसी स्थिति। तब भगवान श्री महावीर ने कहा कि ये पिछले जन्म में, ये पिछले जन्म में 500 गांवों का अधिपति था, 500 गांवों का अधिपति था और मछुआरों का ये राजा कहलाता था। लेकिन रोज ये हजारों लाखों मछलियों को व्यापार करता था, तो रोज लाखों मछलियों को मारने को ये बुरा कर्म करता था। और इसके यहाँ जो भी लोग काम करते थे ये इनको खूब तड़फाता था, खूब उनको तकलीफ देता था, आए जैसा उनको बोलता था। और परिणाम ये आया कि राजा के घर में तो जन्म ले लिया इसने, लेकिन इसके अशुभ कर्मों का ये परिणाम आया कि आज इसको इतनी भयंकर व्याधि से गुजरना पड़ रहा है। दूसरों को व्याधि देंगे तो वापस कभी समाधि लौट कर आने वाली नहीं है। तो अपने जीवन में नंबर एक, कर्म का पहला सिद्धांत है कि कर्म हमेशा कर्ता का अनुगमन करता है। कर्म का पहला सिद्धांत क्या है? कर्म कर्ता का अनुगमन करता है। जैसे छाया हमारा अनुसरण करती है, वैसे ही कर्म कर्ता का अनुगमन करता है। इंसान सारी दुनिया में धूल झोंक सकता है, लेकिन कर्म की आंख में धूल नहीं झोंक सकता। इसलिए आप जो कर्म करेंगे, आपका कर्म आपका ही वापस पीछा करेंगे। देखिए, भगवान श्री महावीर को अपने कालों में कीले क्यों खानी पड़ी मालूम है? क्योंकि उन्होंने पिछले जन्म में किसी सैया पालक के कान में खोलता हुआ शीशा डलवाया था। राजा के घर में जन्म ले लिया, तीर्थंकर बन गए, लेकिन वापस कर्मों का भुगतान तो करना ही पड़ा। भगवान श्री आदिनाथ बारह महीने उनको निराहार रहना पड़ा। क्यों? क्यों? क्योंकि उन्होंने किसी बैल के मुंह पर छीकड़ा बांध दिया था और उसको बारह घंटे भूखा रहना पड़ा, तो इसलिए वापस कर्म आया। और कितना गुना होकर के आया? बारह मास उनको भुगतान, बारह घड़ी अंतराय की दीनी और बारह मास भुगतान। तो हम जैसा करते हैं वैसा वापस वो हमारा कर्म हमारा ही पीछा करता है। इसलिए नंबर एक, कर्म कर्ता का अनुगमन करता है। नंबर दो, कभी कर्म हम पर हावी होते हैं और कभी हम कर्म पर हावी होते हैं। जैसे हमने किसी को एक लाख रुपए दिए तो देते समय तो हम बलवान थे, लेकिन जब वो रुपए वापस चुकाएगा तो कौन बलवान होगा? हमें उसकी गर्ज करनी पड़ेगी, भैया लाख रुपए दे दे, लाख रुपए दे दे, लाख रुपए दे दे।
तो कभी कर्म हम पर हावी होता है और कभी हम कर्मों पर हावी होते हैं। नंबर तीन, हम कर्म करने में तो स्वतंत्र है, लेकिन जब उसका फल आता है तो हम उसके परतंत्र हो जाते हैं। जैसे हम पेड़ पर चढ़ते हैं तो पेड़ पर चढ़ने में तो स्वतंत्र है, लेकिन पांव चूक गया और पेड़ से नीचे गिर गए तो फिर हम गिरते समय परतंत्र हो जाते हैं। और कर्म का अंतिम सिद्धांत है कि कर्मों को भोगे बिना छुटकारा नहीं है। कर्मों को भोगे बिना छुटकारा नहीं है। जैसे कर्म किए उसका हमें भुगतान तो चुकाना ही पड़ेगा। इसलिए अपने जीवन में कर्म के प्रति हमेशा सावधान रहिए। और नंबर एक, कभी किसी का दिल मत दुखाइए। कभी किसी का दिल मत दुखाइए। याद रखिएगा, दुखी आदमी तो सुखी हो सकता है, पर दुख देने वाला कभी सुखी नहीं हो सकता। दुख देने वाला कभी सुखी नहीं हो सकता। तो अपने मन में एक संकल्प ले लीजिए कि मैं आज के बाद कभी किसी का दिल नहीं दुखाऊंगा। दूसरों को सुख दे सकता हूं तो दूंगा, लेकिन अपनी ओर से कभी किसी को पीड़ा नहीं दूंगा, दुख नहीं दूंगा। स्वर्ग के सपने देखना छोड़ दो और नरक से भयभीत होना छोड़ दो। स्वर्ग के सपने देखना छोड़ दो और नरक से भयभीत होना छोड़ दो। क्या पुण्य है, क्या पाप है, ये सब भगवान पर छोड़ दो। बस अपनी ओर से कभी किसी का दिल मत दुखाना, बाकी सब कर्मों पर छोड़ दो। तो कभी किसी का दिल मत दुखाना। जैसे बाग में फूल तोड़ना मना है, स्कूल में रूल तोड़ना मना है, वैसे ही औरों का दिल तोड़ना मना है। नंबर दो, अपनी ओर से कभी किसी की अवहेलना मत कीजिए। कभी किसी की अवहेलना मत कीजिए। जब भी आप किसी की अवहेलना करते हैं तो उसके दिल को ठेस पहुंचती है और बहुत अशुभ कर्मों का बंधन हो जाता है। तो नंबर दो, कभी किसी की अवहेलना मत कीजिए। नंबर तीन, कभी किसी से नफरत मत पालिए। कभी किसी से नफरत, क्योंकि जब भी हम नफरत करते हैं तो उससे बहुत निकाचित कर्मों का बंधन होता है। अगर आप दूसरों से प्रेम कर सकते हैं तो जरूर कीजिए, पर कभी किसी से नफरत मत कीजिए। मैं उनसे नफरत नहीं करता जो मुझसे नफरत करते हैं। मैं उनसे नफरत नहीं करता जो मुझसे नफरत करते हैं, क्योंकि मैं व्यस्त हूं उन लोगों में जो मुझसे प्यार करते हैं। जो मैं व्यस्त हूं उन लोगों में जो मुझसे प्यार करते हैं। तो नंबर तीन, कभी किसी से नफरत मत पालिए। नंबर चार, कभी किसी से वैर मत बांधिए। और अंतिम और पांचवा निवेदन कर रहा हूं, कभी भी बेईमानी का पैसा मत कमाइए। कभी भी बेईमानी का पैसा मत कमाइए, क्योंकि याद रखिएगा, गरीब की हाय, गरीब की हाय, किसी की बददुआ मत लीजिए, क्योंकि याद रखिएगा गरीब की हाय और हराम का पैसा, गरीब की हाय और हराम का पैसा, इससे बैंक बैलेंस तो बढ़ जाएगा लेकिन हमारा पुण्य का बैलेंस बिगड़ जाएगा। तो नंबर पांच, कभी बेईमानी का पैसा अपने घर में मत लाइए। अगर ये पांच सिद्धांत हम अपने जीवन से जोड़ देते हैं तो मानकर चलिए हमारा कर्म हमेशा अपने आप ही अच्छा हो जाएगा, हमारी नीयत अपने आप अच्छी हो जाएगी और हमारे जीवन में कभी हमें बुरे कर्मों का सामना नहीं करना पड़ेगा। याद रखिएगा, जो मछलियां होती है ना, मछलियां वो तालाब के कीड़ों को खा करके अपना जीवन जीती है, पर उन मछलियों को याद रखना चाहिए, जब तालाब का पानी सूख जाता है, मछलियां मर जाती है, तो वही कीड़े वापस मछलियों को खा करके जिंदा रहते हैं। तो जैसा करते हैं वैसा वापस लौट करके आता है। तो इसने अपने जीवन में हमेशा अच्छे कर्म कीजिए, अच्छा पुरुषार्थ कीजिए। याद रखिएगा, जिंदगी पल पल ढलती है, जैसे रेत मुट्ठी से फिसलती है। जिंदगी में कितने ही गिले शिकवे क्यों न हो, पर अच्छे कर्म करते रहना, क्योंकि जिंदगी सिर्फ एक बार ही मिलती है। जिंदगी सिर्फ एक बार ही मिलती है सबके लिए।